Please subscribe and press the bell icon to never miss another video.
Very good morning friends, once again welcome to you all to Panacea English classes for academic and competitive English. दोस्तों मैं विपिन कुमार गुप्ता एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ इंग्लिश का एक नए ट्रिक और इन्फॉर्मेशन लेकर आपके competitive exams के लिए। दोस्तों हमने पिछले वीडियोज़ में आपको बताया था कि हमने बेसिक इंग्लिश के कुछ टॉपिक शुरू किए हैं, जिसमें हमने सबसे पहले सेंटेंस को देखा, उसके बाद आर्टिकल को, और अभी हमने पार्ट्स ऑफ स्पीच स्टार्ट किया है जिसमें हमने नाउन को पिछले वीडियोज़ में पढ़ा, और अब हम आज इस टॉपिक में, इस वीडियो में वर्ब को डिस्कस करेंगे। दोस्तों वर्ब से पार्टिकुलरली रिलेटेड हमने कुछ टॉपिक पढ़े हैं, जैसे सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट हमने देखा था। तो इसमें दोस्तों हम लोग वर्ब को बहुत ही डिटेल में हमें पढ़ने की ज़रूरत है, जिससे आगे के कुछ चैप्टर जो आपके बहुत सारे एग्जाम में पूछते हैं, जैसे active passive voice, tense, direct indirect, ये सब जो आपके बहुत सारे एग्जाम से पूछे जाते हैं, तो ये वर्ब वाले टॉपिक से जो आप बेसिक इसका देख लेंगे तो आपका बिल्कुल वो क्लियर हो जाएगा। इसलिए दोस्तों इसे बहुत अच्छे से देखने की ज़रूरत है कि वर्ब एक्चुअली इसके क्लासिफिकेशन, इसके बाइफर्केशन कैसे होते हैं, कौन-कौन से वर्ब होते हैं और कैसे वो यूज होते हैं। केवल इसका एक बार आप बेसिक्स देख लेंगे इसका तो आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, और आगे ग्रामर का कोई भी टॉपिक आप पढ़ेंगे कहीं से भी आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। क्योंकि जैसे ही आप एक्टिव पैसिव शुरू करेंगे उसमें आप ट्रांजिटिव वर्ब, इंट्रांजिटिव वर्ब, अलग अलग तरह के वर्ब पढ़ेंगे, मॉडल्स पढ़ने होंगे, ऑक्सिलरी वर्ब पढ़ने होंगे, टेंस में पढ़ेंगे, तो ये सब चीज़ें आपको समझने के लिए यहाँ पर ये सारी बेसिक क्लियर हो जाएगी आज। तो देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले आज टॉपिक स्टार्ट करते हैं verb. What is verb? If अगर हम लोग सबसे सिंपल वर्ड में कहते हैं तो we can say action words are called verbs, या हम ये भी कह सकते हैं a verb is a word that tells something about a person और अ थिंग। ओके, वर्ब एक ऐसा वर्ड है जो कि किसी समथिंग आर समवन, किसी के बारे में कुछ कहता है, that is called verb. Verb को अगर हम बेसिकली अगर क्लासिफाई करते हैं, बाइफर्केट करते हैं, तो उसके दो मेजर काइंड होते हैं। One is finite verb and second is non finite verb. दो इसके मेजर पार्ट्स होते हैं। वर्ब को अगर हम लोग क्लासीफाई करते हैं, दो इसके मेजर पार्ट होते हैं, फाइनाइट वर्ब और non finite verb. Finite verb पहले देखते हैं कि फाइनाइट वर्ब क्या होता है। फाइनाइट वर्ब ऐसे वर्ब होते हैं जो अपने सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होते रहते हैं। फाइनाइट वर्ब ऐसे वर्ब होते हैं जो अपने सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होते रहते हैं। जैसे मैं कहूं आई प्ले क्रिकेट, और दूसरा सेंटेंस मैं लिखूं ही प्लेज क्रिकेट। ये दो सेंटेंस दोस्तों मैंने लिखा, आई प्ले क्रिकेट और ही प्लेज क्रिकेट। तो देख सकते हैं दोस्तों ये जो प्ले है ये सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आई है तो प्ले हो रहा है और ही है तो प्ले जा रहा है। सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वर्ब में एस आई एस लग गया और प्लूरल है तो नहीं लगा। तो मतलब ऐसे वर्ब जो अपने सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग वो फॉर्म चेंज करते रहे हैं, that is called finite verb.
और नॉन फाइनाइट वर्ब क्या होता है? नॉन फाइनाइट वर्ब ऐसे वर्ब होते हैं जो अपने सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग नहीं चेंज होते हैं, वैसे वर्ब नॉन फाइनाइट वर्ब्स कहते हैं। जैसे मैं कहूँ ही लाइक्स रीडिंग और दूसरा मैं लिखूं आई लाइक रीडिंग। अब देखते हैं दोस्तों, ये रीडिंग इसमें भी है, ये रीडिंग ये भी है। ये ऐसे वर्ब फाइनाइट वर्ब हैं, नॉन फाइनाइट वर्ब हैं जो सब्जेक्ट या टेंस के अकॉर्डिंग नहीं चेंज हो रहे हैं, बल्कि केवल मेन वर्ब चेंज हो रहा है, लेकिन जो नॉन फाइनाइट वर्ब है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं हो रहे हैं। तो दोस्तों फाइनाइट और नॉन फाइनाइट वर्ब में केवल यही डिफरेंस होता है कि फाइनाइट वर्ब में वर्ब अपने सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होते रहते हैं और नॉन फाइनाइट वर्ब में सब्जेक्ट और वर्ब सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग वो वर्ब नहीं चेंज होते हैं। ये होता है फाइनाइट वर्ब और नॉन फाइनाइट वर्ब। अब देखते हैं फाइनाइट वर्ब के कुछ काइंड्स हैं और नॉन फाइनाइट वर्ब के कुछ काइंड्स हैं। तो नॉन फाइनाइट वर्ब हम अपने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, अभी हमको डिटेल में केवल पढ़ना है फाइनाइट वर्ब। पहले फाइनाइट वर्ब देखते हैं कौन कौन से काइंड्स हैं। फाइनाइट वर्ब में सबसे पहला जो काइंड होता है वो होता है ट्रांजिटिव वर्ब, दूसरा होता है intransitive verb, third is linking verb and fourth is auxiliary verb. Non finite verb की बात करें, first one is participle, second is infinitive and third is gerund. तो ये नॉन फाइनाइट दोस्तों ये एक अलग एक चैप्टर है पूरा, इसको हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अभी इस वीडियो का हमारा जो मेन टॉपिक है, जो इंपॉर्टेंट आपके ग्रामर, जो आपके कॉम्पिटिटिव के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है फाइनाइट वर्ब। तो इस वीडियो में दोस्तों हम लोग फाइनाइट वर्ब को डिटेल में स्टडी करेंगे और इसको डिस्कस करेंगे कि कैसे इसको हम एग्जाम में कर सकते हैं। तो नॉन फाइनाइट वर्ब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। फाइनाइट वर्ब जो फोर काइंड्स हैं, transitive verb, intransitive verb, linking verb और ऑक्सिलरी वर्ब, इसको वन बाय वन करके थोड़े से इसके ट्रिक्स और फैक्ट्स हम लोग देखते हैं दोस्तों। तो सबसे पहला जो है दोस्तों वो है ट्रांजिटिव वर्ब। सबसे पहला जो इसमें होता है वो होता है transitive verb. Transitive verb Hindi में भी दोस्तों आप लोगों ने पढ़ा होगा सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। It is the same in English also. Transitive verb, the verb which need an object to complete its sense is called transitive verb. Means ऐसे वर्ब जिसको अपने सेंस को कंप्लीट करने के लिए ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़ती है उसे हम ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। दोस्तों हमारे पिछले वीडियो में मैंने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को बताया था कि ऑब्जेक्ट क्या होता है। किसी भी वर्ड को फाइंड आउट करना है वो ऑब्जेक्ट है या नहीं है, इसके लिए दोस्तों मैंने कुछ ट्रिक दिया था कि व्हाट और हुम लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा वो वर्ड ऑब्जेक्ट है या नहीं है। तो ट्रांजिटिव वर्ब ऐसे वर्ब होते हैं जिसको अपने सेंस को कंप्लीट करने के लिए ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़ती है। जैसे सीमा रीड्स अ बुक। अब देखते हैं दोस्तों ये सीमा सब्जेक्ट है, रीड वर्ब है, अ बुक ऑब्जेक्ट है। अगर हम अ बुक हटा लें तो हो जाएगा सीमा रीड, सीमा पढ़ती है। क्या पढ़ती है? मीनिंग इज नॉट क्लियर. तो हमें मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए एक ऑब्जेक्ट चाहिए, अ बुक चाहिए।
Seema reads a book. अब हमें पता चला ये कंप्लीट वर्ड है, Seema reads a book, Seema एक बुक पढ़ती है। वैसे ही दूसरा सेंटेंस है Sohan writes a story. Sohan subject है, राइट वर्ब है और स्टोरी क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। अगर हम लिखते हैं केवल सोहन राइट्स, सोहन लिखता है, बट ये सेंटेंस इनकम्प्लीट है, क्या लिखता है नहीं पता है, तो जब लिखेंगे अ स्टोरी तब वो सेंटेंस क्लियर हुआ, सोहन एक कहानी, सोहन एक स्टोरी लिखता है। तो ट्रांजिटिव वर्ब मीन्स ऐसे verb which needs a object to complete its sense is called transitive verb. ऐसे वर्ब जिसको अपने सेंस को कंप्लीट करने के लिए, मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए एक ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़ती है, ऐसे वर्ब को हम ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। Next is intransitive verb. Intransitive verb क्या होता है दोस्तों? हिंदी में जो अकर्मक क्रिया आपने पढ़ा होगा, intransitive verb mean such verb which does not need any object to complete its sense is called intransitive verb. Means ऐसे वर्ब जिसको किसी और वर्ड की जरूरत नहीं होती है सेंस को कंप्लीट करने के लिए, वो अपने आप में कंप्लीट मीनिंग देते हैं, कंप्लीट सेंस देते हैं, ऐसे वर्ब को इंट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। जैसे द चाइल्ड स्लीप, बच्चा सोता है। अब इसको हमें और कोई ऑब्जेक्ट जरूरत नहीं है, व्हाट या होम की जरूरत यहाँ नहीं है, बच्चा सोता है, that is a complete sentence giving a complete meaning, complete sense. तो यहाँ हमें ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है, ये स्लीप अपने आप में अपने सेंस को कंप्लीट कर रहा है, इसका मतलब ये इंट्रांजिटिव वर्ब है। ही लाफ, वह हंसता है, ये अपने आप में कंप्लीट सेंस दे रहा है, इसको नहीं है कोई ऑब्जेक्ट की जरूरत यहाँ पे नहीं है। तो ऐसे वर्ब दोस्तों जिसको अपने सेंस को कंप्लीट करने के लिए किसी ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं पड़ती है, उसे हम इंट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। Third is linking verb. Linking verb, इसका दोस्तों एक दूसरा नाम भी होता है लिंकिंग वर्ब का, verb of incomplete predication. Linking verb का दूसरा नाम भी होता है verb of incomplete predication. Linking verb क्या होता है पहले दोस्तों ये जानते हैं। The verb which need a complement to complete its meaning is linking verb. ऐसे वर्ब जिसको अपने सेंस को कंप्लीट करने के लिए एक कॉम्प्लीमेंट की जरूरत पड़ती है। दोस्तों याद होगा मैंने पिछले वीडियो में बताया था what is the difference between object and complement. किसी भी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट को कैसे पहचाने और कॉम्प्लीमेंट को कैसे पहचाने, उसके लिए मैंने ट्रिक बताया था कि अगर ऑब्जेक्ट को पहचाना हो सेंटेंस में व्हाट या हुम लगाएंगे तो आपको ऑब्जेक्ट मिल जाएगा, और व्हाट या हुम लगाने से जो वर्ड नहीं मिलता है वही कॉम्प्लीमेंट होता है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे वर्ब लिंकिंग वर्ब होते हैं जिसको अपने सेंस को कंप्लीट करने के लिए किसी पार्टिकुलर कॉम्प्लीमेंट की जरूरत होती है। ऐसे वर्ब को हम क्या कहते हैं, लिंकिंग वर्ब कहते हैं। लिंकिंग वर्ब में is, am, are, was, were होते हैं, गुड होता है, टेस्ट, Soldiers, sorry, were, seem, tired, ये सब जो वर्ड होते हैं ये आपके लिंकिंग वर्ब के सेंस में आते हैं। जैसे Sita is a girl, the soldiers were thirsty. Soldiers, अब देखिए वर है, इसको कंप्लीट सेंस करने के लिए थर्स्टी। शुगर टेस्टेस स्वीट, अब शुगर टेस्ट, शुगर मीट क्या रहा है, टेस्ट, उसका टेस्ट होता है कैसा। अब टेस्ट ये वर्ब है, अब ये ऑब्जेक्ट नहीं है, ये क्या है, कॉम्प्लीमेंट है। द गर्ल सीम्स टायर्ड। तो लिंकिंग वर्ब ऐसे वर्ब होते हैं जिसको अपने सेंस को कंप्लीट करने के लिए एक पार्टिकुलर कॉम्प्लीमेंट की जरूरत होती है। ऐसे वर्ब को हम क्या कहते हैं, लिंकिंग वर्ब या वर्ब ऑफ इनकम्प्लीट प्रेडिकेशन। तो तीन तरह के वर्ब हम लोग दोस्तों ने पढ़ लिया, हम लोगों ने जो अभी चार तरह के वर्ब मैंने बताया है, ट्रांजिटिव पढ़ लिया, इनट्रांजिटिव पढ़ लिया, लिंकिंग पढ़ लिया। अब चौथा देखते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसके बेस पे आपके इंग्लिश ग्रामर के बहुत सारे चैप्टर हैं, वो होता है ऑक्सिलरी वर्ब। चौथा देखते हैं ऑक्सिलरी वर्ब। ऑक्सिलरी वर्ब क्या होता है दोस्तों? ऑक्सिलरी का मतलब क्या होता है पहले जानते हैं। ऑक्सिलरी का मतलब होता है सहायक, helping. Auxiliary verb mean helping verb. ऐसे वर्ब जो हेल्पिंग वर्ब होते हैं उसे हम ऑक्सिलरी वर्ब कहते हैं। ऑक्सिलरी वर्ब को दो तरह में बांटते हैं, प्राइमरी ऑक्सिलरी और मॉडल ऑक्सिलरी। मॉडल आप लोग दोस्तों पढ़े होंगे, ये अपने इंग्लिश ग्रामर में एक अलग ही चैप्टर होता है। Can, could, may, might, would, should, ought to, must not, need not, dare, use to, ये सब सारे वर्ड एक मॉडल्स का एक अलग चैप्टर होता है दोस्तों। ये भी हेल्पिंग वर्ब में ही आते हैं, इसलिए उन्हें मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब कहते हैं। जो पहला होता है प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इससे आपके सारे चैप्टर में ग्रामर के जैसे टेंस हो गए, एक्टिव पैसिव हो गए, डायरेक्ट इनडायरेक्ट हो गया, सिंथेसिस हो गए, ये सारे तो आपके चैप्टर्स में ये टॉपिक मिलते हैं। ये primary auxiliary verb is, am, are, was, were, has, have, had, do, does, did, ये सारे जो होते हैं ये प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब या प्राइमरी हेल्पिंग वर्ब होते हैं। इसको तीन तरह में बांटते हैं, बी जिसमें is, am, are, was, were होता है, हैव जिसमें हैज, हैव, हैड होता है, और डू जिसमें डू, डज, डीड होता है। तो दोस्तों ये आपके जो ऑक्सिलरी वर्ब जो होता है ये प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब और मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब, ये दो तरह के होते हैं। तो प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब में आपके सारे हेल्पिंग वर्ब आ जाएंगे जो प्राइमरी होते हैं, is, am, are, was, were, has, have, had, do, does, did, ये हो जाते हैं। और दूसरा जो होता है आपका मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब, ये आपका अलग चैप्टर है दोस्तों। मॉडल से रिलेटेड भी एग्जाम में आपके क्वेश्चंस आते हैं, क्लोज टेस्ट में भी, फिल इन द ब्लैंक्स में भी, ये सब में आपके आते हैं। ये एक अलग चैप्टर है, इसको हम अलग चैप्टर ग्रुप में एक दिन पढ़ेंगे वीडियो में अपने। लेकिन अभी हम लोगों ने जाना ऑक्सिलरी वर्ब के बाइफरकेट करने पर दो तरह के अलग-अलग वर्ब बनते हैं, प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब और मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब। तो प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब में हम लोगों ने देख लिया क्या-क्या होता है, और मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब में भी हम लोगों ने देख लिया। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने देखा कि टोटल जो हम लोगों ने वर्ब जो काइंड्स पढ़े वो दो तरह के मेजर काइंड्स पढ़े, फाइनाइट और non finite verb. Non-finite verb is different. First of all, we are reading here finite verb. Finite verb जो फोर काइंड्स होते हैं, transitive verb, intransitive verb, linking verb and auxiliary verb.
तो ये चारों तरह के काइंड्स हम लोगों ने पढ़े दोस्तों, और हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हमने अपना एक बेस बहुत ही स्ट्रॉन्ग किया यहाँ वर्ब को लेकर के, जिससे आगे के रिलेटेड अगर हम मॉडल्स पढ़ते हैं तब भी आपको हेल्प करेगा ये चैप्टर, अगर हम लोग टेंस पढ़ते हैं तब भी ये चैप्टर हेल्प करेगा, एक्टिव पैसिव वॉइस पढ़ते हैं तब भी ये चैप्टर हेल्प करेगा, और डायरेक्ट इनडायरेक्ट पढ़ते हैं तब भी ये चैप्टर आपको हेल्प करेगा। क्योंकि कोई भी अगर आप ग्रामर का पार्ट पढ़ते हैं तो उसमें आपको पता है वो हेल्पिंग वर्ब हो या मेन वर्ब, उसका बहुत ज़्यादा रोल उस पार्ट में होता है, जिसको हमें समझने के लिए वर्ब का बेस फॉर्म और वर्ब की बेसिक हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके हेल्प, आपके लिए कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा और आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा दोस्तों तो लाइक जरूर करिएगा और कमेंट में बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर करिएगा, जिससे आपको हमारे आगे के सभी वीडियोज़ मिल सके। ओके, तब तक के लिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं अपने एक नए टॉपिक के साथ बेसिक इंग्लिश के लिए। तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय, thank you.